हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर। आपको इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर और एंड तक कंप्लीट देखना है, आपको बीच में इसे स्किप नहीं करना है। मोस्टली स्टूडेंट्स को ये जो रिवर का टॉपिक है बहुत टफ लगता है, लेकिन मैं आज आपको बहुत ही इजी वे में, इजी तरीके से आपको इसे समझाऊंगी। आपको इसे मिस नहीं करना है, कंप्लीट इस वीडियो को देखना है, तभी आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। तो हम अपना आज ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप वीडियोस को लाइक कीजिए, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। ओके, now let's start. तो ये है हमारा भारत का मैप। आज मैं आपको ये जो रिवर का टॉपिक है ये आपको मैं फिजिकल, भारत के फिजिकल मैप पर समझाऊंगी। तो थोड़ा सा इसमें ओरल आपको सुनना है। तो देखिए जो थोड़ा सा मेन इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है वो आपको मैं बता रही हूँ, आप इसे ध्यान से सुनना। तो सबसे पहले हम अपना जो स्टार्ट कर रहे हैं टॉपिक, उससे पहले एक दो मेजर पॉइंट्स हैं वो आपको जानने बहुत ज़रूरी हैं। एक वर्ड आता है एस्चुरी और एक होता है डेल्टा। तो आपको ये पता होना चाहिए एस्चुरी क्या है और ये डेल्टा क्या है, ये दोनों ही नदी से, रिवर से रिलेटेड हैं। तो देखिए एस्चुरी क्या होता है, समुद्र के अंदर सागर के तट के ऊपर, उसके किनारे पर जहाँ पर नदियों का ताज़ा पानी और समुद्र का जो खारा पानी जब एक साथ मिलते हैं तो वो एस्चुरी का निर्माण करते हैं। इसे हिंदी में ज्वारन मुख कहा जाता है। जैसे नर्मदा, ताप्ती, मांडवी, ये तीनों नदियां क्या हैं, एस्चुरी बनाती हैं। ध्यान रखना है, नर्मदा, ताप्ती और मांडवी ये तीनों नदियां एस्चुरी बनाती हैं, ये डेल्टा नहीं बनाती हैं। इसी प्रकार से डेल्टा, देखिए डेल्टा क्या होता है, जब एक नदी जाकर बड़े समुद्र में या महासागर में मिलती है तो उसके जब नदी बहती हुई आती है तो वो अपने साथ बहुत सारी मिट्टी, कंकड़ पत्थर बहा कर लाती है। और जब वह समुद्र में मिलती है, समुद्र में गिरती है, तो उससे पहले नदी बहुत सारी छोटी-छोटी धाराओं में बट जाती है। और जब ये छोटी-छोटी धाराओं में बट जाती है तो जब नीचे गिरती है, गिरते समय क्या है, ये बहुत इसकी जो आकृति होती है, इसकी शेप होती है, वो ट्रायंगुलर हो जाती है, त्रिभुजाकार हो जाती है। और ये जो, और जब नदी सागर में गिर जाती है तो ये अपनी सारी मिट्टी, कंकड़ पत्थर वहीं पर छोड़ देती है और पानी नीचे समुद्र में मिल जाता है। तो जिस जगह पर नदी अपने द्वारा अपने साथ बहाकर लाए हुए कंकड़ पत्थर मिट्टी को छोड़ती है, इसे गाद भी कहा जाता है। तो ये बहुत ही उपजाऊ होता है और इस क्षेत्र को ही, ऐसे बनने वाले एरिए को, क्षेत्र को डेल्टा कहा जाता है। तो ध्यान रखना, गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, ये सारी जो बड़ी बड़ी नदियां हैं ये डेल्टाओं का निर्माण करती हैं। तो ये दो मेजर पॉइंट्स थे, किससे रिलेटेड, हमारी नदियों से रिलेटेड। अब देखिए जो हमारा टॉपिक है, मैं उसके बारे में आपको बताती हूँ। तो इससे पहले जो इसे इंग्लिश में ड्रेनेज सिस्टम बोला जाता है, तो ड्रेनेज सिस्टम के अंदर जो भारत का जो अपवाह तंत्र है उसे दो भागों के अंदर बांटा गया है। फर्स्ट को बोलते हैं हिमालयी अपवाह तंत्र और सेकंड आता है प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। तो मैं आपको दोनों के बारे में ही हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो जो हमारा हिमालयी अपवाह तंत्र है उसके अंदर तीन बड़ी बड़ी नदियां आती हैं, सिंधु नदी, गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी। तो आज मैं आपको ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में बता रही हूँ, ध्यान से देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसके बारे में और इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम के अंदर भी, हर टाइप के एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखिएगा, इसको बीच में स्किप नहीं करना है, तभी आपको इसका रिजल्ट, अच्छा रिजल्ट प्राप्त हो पाएगा। तो देखिए, सबसे पहले तो जो मेन पॉइंट है, जो ब्रह्मपुत्र रिवर है यह तीन देशों से होकर बहती है। तिब्बत या चाइना भी आप इसे बोल सकते हैं, भारत और बांग्लादेश। तिब्बत, इंडिया और बांग्लादेश, इन तीनों देशों से होकर बहती है। और सबसे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वह क्या है कि जो ब्रह्मपुत्र नदी है वह हमारे भारत के अंदर केवल दो राज्यों से होकर बहती है। ध्यान से सुनना इसको, ब्रह्मपुत्र नदी हमारे भारत के अंदर केवल दो राज्यों से होकर बहती है। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो हमको क्या बताना है, गंगा नदी है। और अगर ये क्योंकि जो ब्रह्मपुत्र नदी है इसका जो मोस्टली एरिया, जो लगभग जो मेजर जो इसका पार्ट है वो तिब्बत में आता है और इसका थोड़ा सा एरिया हमारे भारत के अंदर आता है। इसीलिए भारत की सबसे लंबी नदी गंगा है, भारत की सबसे लंबी नदी ब्रह्मपुत्र नहीं है। और जो ब्रह्मपुत्र रिवर है यह कहाँ से निकलती है, अब देखिए इसको ध्यान से देखना इसको। अब मैं आपको एक एक करके बता रही हूँ, इसको ध्यान से देखना, इसको समझना। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर ये जो नेपाल है इसके इस एरिया के ऊपर यहाँ पर क्या है, एक मानसरोवर है। इसे कैलाश मानसरोवर या झील भी कहा गया है। तो यहाँ पर लिख लीजिए मानसरोवर लेक, ये मानसरोवर झील है। और इस मानसरोवर झील के पास ही यहाँ पर एक ग्लेशियर है। ये देखिए दिखाई दे रहा है आपको, ये ग्लेशियर है और इस ग्लेशियर का नाम है चेमा युंग डुंग ग्लेशियर। चेमा युंग डुंग ग्लेशियर, ये इसका नाम है, ये ग्लेशियर है यहाँ पर। और ये मानसरोवर झील के पास है, मानसरोवर लेक के पास है चेमा युंगडुंग ग्लेशियर। देखिए दिखाई दे रहा है, ये वाला है ग्लेशियर। और इस ग्लेशियर के अंदर से ही जो हमारी ब्रह्मपुत्र नदी है वह निकलती है। तो देखिए जो ब्लू पेन से मैं दिखा रही हूँ, आप इसके लिए कोई भी कलर यूज कर सकते हो। वैसे रिवर्स के लिए मोस्टली जो ड्रेनेज सिस्टम उसके लिए ब्लू कलर को ही यूज करते हैं। तो देखिए जो ये रिवर है ये यहाँ से जब बहती है तो इस समय आप ध्यान से सुनना इसको, चाइना के अंदर या तिब्बत के अंदर इसको, इसका नाम ब्रह्मपुत्र नहीं है, इसका नाम है यारलुंग।
यारलुंग सांगपो, इसमें टी साइलेंट रहता है। यारलुंग सांगपो चा, चा, इसका चाइना के अंदर या तिब्बत के अंदर इसका नाम क्या है? तिब्बत में इसको यारलुंग सांगपो के नाम से जाना जाता है। अब देखिए जो ये नदी यहाँ से बह रही है तो यहाँ पर जब ये हमारे भारत में एंटर करती है उससे पहले यहाँ पर एक बहुत बड़ा बहुत विशाल पहाड़ी है, पर्वत है, इसका नाम है नामचा बरवा। नामचा बरवा। अगर ये यहाँ पर पहाड़ नहीं होता तो क्या है, ये नदी सीधी हमारे भारत में एंटर नहीं करती, सीधी बह जाती। लेकिन ये यहाँ पर इतना बड़ा विशाल पर्वत है तो ये इससे टकराती है, इसके एरिया से टकराकर और ये हमारे भारत के अंदर एंटर करती है। अब देखिए यहाँ पर मुड़ जाती है। अब इसको ध्यान से देखना। अब यहाँ पर हमारे भारत के अंदर यहाँ पर एक, आप सभी को पता होगा दर्रा, दर्रा किसे कहा जाता है? पास। पास या दर्रा क्या होता है? जहां पर दो पहाड़ियों के बीच में, ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर एक दर्रा है, ये दर्रा है, इसका नाम है यांग याप, यांग याप पास, इसे हिंदी में दर्रा कहा जाता है। तो जब कोई नदी दो पहाड़ियों के बीच में से होकर गुजरती है तो उस सकरे या तंग हिस्से को क्या कहा जाता है? उस हिस्से को दर्रा कहा जाता है। तो देखिए ये इस पास में से होकर बहती है और ये आगे आती है। अब ये हमारे भारत के अंदर एंटर कर गई है। अब भारत के अंदर सबसे पहले कौन से, ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर एंटर करती है। तो अरुणाचल प्रदेश के अंदर भी देखिए इसे अलग नाम से जाना जाता है। केवल ब्रह्मपुत्र नदी ही ऐसी जिसे हर जगह अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो जब यह हम अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है तो उस समय इसे दिहांग के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखना, इसे अरुणाचल प्रदेश के अंदर किस नाम से जानते हैं? दिहांग के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर आप इसका नाम लिख लीजिए, दिहांग। मैं इसको आपको फिर से रिवाइज करवाऊंगी एक बार, एक बार आप इसको देख लीजिए, समझ लीजिए। अब देखिए यहाँ पर ये क्या है, ये मेघालय है। एक चीज और नोट करना, कई वीडियोस आप देखोगे या कई बुक्स वगैरह में आप पढ़ोगे तो क्या बताते हैं कि जो ब्रह्मपुत्र रिवर है वह मेघालय में भी आती है, लेकिन फैक्ट ये है कि ब्रह्मपुत्र रिवर मेघालय से होकर नहीं बहती है, सिर्फ दो राज्यों से होकर बहती है, अरुणाचल प्रदेश और आसाम। अब देखिए ये आसाम में एंटर करती है यहाँ पर, और जब यह आसाम के अंदर एंटर करती है तो इसे आसाम में आने के बाद इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। ये आसाम के अंदर एंटर कर गई है, ये अरुणाचल से इधर से उतरकर ये नीचे आ गई है। ये पूरा क्या है, आसाम है। ये ये वाला जो एरिया है पूरा आसाम का है, और ये आसाम में बहती हुई ये यहाँ से जो ये मेघालय का जो स्टार्टिंग है यहाँ से ये कहाँ पर एंटर करती है, यहाँ से ये बांग्लादेश के अंदर एंटर करती है। अब देखिए, अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से समझना इस पॉइंट को। अरुणाचल में इसे दिहांग के नाम से जाना गया है अब इस जगह से देखिए यहाँ पर दो और नदियाँ आकर इसके अंदर मिलती हैं। अब देखिए यहाँ से दो नदियाँ और इसके अंदर इस नदी में आकर मिलती हैं। ये जो बहकर आ रही है इसे अब यहाँ पर जब ये आसाम में एंटर कर गई है तो इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ से दो नदियाँ आकर यहाँ पर ये मिल गई हैं। ये इस तरीके से यहाँ पर ये दो इसकी, इसे ट्रिब्यूटरी कहा जाता है, सहायक नदियाँ। ट्रिब्यूट का मतलब होता है अपना पानी बड़ी नदियों को या किसी दूसरों को समर्पित कर देना, दे देना। तो यहाँ से जो दो नदियाँ आकर मिली हैं, इन नदियों के नाम क्या है? दिबांग और ये वाली है लोहित। ये लोहित रिवर। ये दोनों नदियाँ इसकी सहायक नदियाँ हैं, ये यहाँ से बहती हुई आती हैं और ये इसके अंदर मिल जाती हैं। आगे देखिए, जब ये इसमें, जब ये दोनों नदियाँ इसमें मिलती हैं तो उस समय ये आसाम के अंदर इसे ब्रह्मपुत्र रिवर के नाम से जाना गया है। और इसके बाद अब यहाँ से एक रिवर और इसके अंदर आकर मिलती है। ये सारी सारी क्या है, इसकी सहायक नदियाँ हैं। ये देखिए, ये सिक्किम है। सिक्किम में से एक नदी बहती हुई आती है और सिक्किम में से बहती हुई नदी यहाँ इसमें आकर मिलती है। ये ये देखिए, यहाँ पर आकर मिल गई है ये। और ये कौन सी रिवर है? ये है तिस्ता। तिस्ता रिवर जो सिक्किम में से, ये भी इसकी सहायक नदी है, ये आकर किसमें मिल जाती है? ब्रह्मपुत्र रिवर में मिल जाती है। अब देखो जो ये ब्रह्मपुत्र रिवर बह रही है, अब जब ये बंग, बांग्लादेश में एंटर करती है तो इसे बांग्लादेश के अंदर इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से नहीं जाना जाता है, वहाँ जाकर इसका नाम बदल जाता है। बांग्लादेश में आकर इसे क्या कहा जाता है? जमुना कहा जाता है। बांग्लादेश में इसका नाम जमुना हो जाता है। ध्यान देना, एक है यमुना और एक है जम, जमुना। जो यमुना रिवर है वह तो क्या है, अलग से एक नदी है, लेकिन जो जमुना है वो ब्रह्मपुत्र का ही दूसरा नाम है। इस पॉइंट को अच्छे से याद रखना, जमुना ब्रह्मपुत्र का ही दूसरा नाम है, जो इसे बांग्लादेश के अंदर इसे जमुना के नाम से जाना जाता है। अब देखिए, आप सभी को पता होगा, ये जो अब यहाँ से देखिए गंगा नदी बहती हुई आ रही है। गंगा का दूसरा नाम क्या है? पद्मा। भारत के अंदर इसे गंगा और बांग्लादेश में इसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। तो देखिए ये जो गंगा रिवर बहती हुई आ रही है, ये यहाँ आकर किसके साथ मिल जाती है? ये यहाँ पर आकर, अब देखिए ये यहाँ पर दो धाराओं में बट जाती है। ये इस तरीके से दो धाराएँ बन गई हैं इसकी यहाँ पर। तो जब ये गंगा नदी आकर जमुना में मिलती है तो जो गंगा और जमुना का जो संगम है बहुत ही फ़ेमस है ये गंगा और जमुना। जब गंगा और जमुना आपस में मिलती हैं तो और ये जो दो धाराओं में बढ़ गई है, जो ब्रह्मपुत्र रिवर जो दो धाराओं में बढ़ गई, एक तो वही ब्रह्मपुत्र और एक जो दूसरा इधर हिस्सा आ गया, ये इसका नाम क्या है? मेघना। ये इसका दूसरा नाम आ जाता है, जो दो दो धाराओं में आ गई है, इसे मेघना।
मेघना के नाम से जाना जाता है। अब जो गंगा नदी है, ये जमुना में आकर इसे यहाँ से पद्मा के नाम से जाना जाता है। पद्मा और जमुना जब मिल जाती हैं तो आगे पद्मा का ही नाम चलता है, जमुना का नाम पीछे रह जाता है। अब ये आगे और आगे चलती है और आगे आकर ये कहाँ मिलती है? मेघना। जो ये पद्मा रिवर है, ये आगे मेघना के अंदर मिल जाती है और मेघना के अंदर ये यहाँ जिस जगह ये मिलती है, मेघना और पद्मा जिस जगह मिलती है वो चांदपुर डिस्ट्रिक्ट है। चांदपुर नामक जगह है, वहाँ पर पद्मा और मेघना का मिलन होता है। और इसके बाद ही जब दोनों नदियाँ आपस में मिल जाती हैं तो ये लास्ट में आकर ये कहाँ नीचे बे ऑफ़ बंगाल बंगाल की खाड़ी के अंदर ये इस प्रकार से गिरती हैं। लेकिन बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले अब आप इस पॉइंट को ध्यान से सुनिएगा, ये यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर इस जगह ये बहुत ही बड़ा डेल्टा बनाती हैं और इस डेल्टे डेल्टे का क्या नाम है? गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा। गंगा गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा का निर्माण करती है, जो पूरे वर्ल्ड के अंदर सबसे बड़ा डेल्टा है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेल्टा है। ये देखिए यहाँ पर ये पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल के अंदर, इसका मैक्सिमम एरिया वेस्ट बंगाल में आता है, थोड़ा सा एरिया इसका इसमें बांग्लादेश के अंदर आता है। और ये यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये ये यहाँ पर आकर गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा बनाती है, जो बहुत ही उपजाऊ है, ये बहुत ही फर्टाइल एरिया है यहाँ पर। तो ये यहाँ पर गंगा ब्रह्मपुत्र, इसके अलावा अब इसको ध्यान से देखिएगा, इसके अलावा इसकी बहुत सारी सहायक नदियाँ भी हैं, इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो आपकी ट्रिब्यूटरीज देखिए मैंने यहाँ पर लिखा लिखा हुआ है आपकी सहूलियत के लिए, ताकि आपको कोई दिक्कत ना है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। ये जो इसकी सहायक नदियाँ हैं, कौन कौन सी हैं इसकी सहायक नदियाँ? तिस्ता, स्वर्णसिरी, कामेना, ये इनके नेम है सारे, कामेंग, मानस, दिबांग, लोहित, बराक और कपिली। वैसे देखिए ये सारी चीजें, सारे ही पॉइंट्स क्या हैं इसके अंदर, मैं आपको एक अगर दिखाती हूँ इसके अंदर तो आपको ये बहुत ही सब कुछ मिक्स हो जाएगा। लेकिन जो मेन जो इसकी थी, एक तो ये दिबांग है और एक ये लोहित है और इधर से तिस्ता, तिस्ता जो सिक्किम से निकल रही है। ये तीनों रिवर वैसे तो इसकी टोटल आठ हैं जो इसकी सहायक नदियां ट्रिब्यूटरीज हैं। मेन आपको मैंने तीन बताई हैं। तिस्ता है जो ये सिक्किम से निकलकर इसमें मिल जाती है, इधर से ये दिबांग आती है नागालैंड मणिपुर से होती हुई। ये थोड़ा सा एरिया एक्स्ट्रा हो गया, इस यहाँ से नहीं है, नागालैंड और मणिपुर से निकल रही हैं ये, ये यहाँ से ये म्यांमार में से नहीं है, ये इस जगह से निकलती हैं ये, ठीक है। और इसके अलावा एक पॉइंट और है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो उस पॉइंट को और ध्यान से देखिए। जब ये दोनों रिवर्स यहाँ पर मिलती हैं आपस में, तो देखिए यहाँ पर जो ये वाला जो एरिया है, ये असम का ही एरिया है। यहाँ पर देखिए जो मैंने सर्कल बनाया है, यहाँ पर ये क्या करती हैं, ये ये नदियां जब आप ये लोहित और ये दिबांग जब इनसे आकर मिलती हैं तो ये यहाँ पर एक बहुत बड़े आइलैंड का निर्माण करती हैं। और इस आइलैंड का नाम क्या है? मांजुली।
मांजुली आइलैंड इसे कहा गया है। मांजुली आइलैंड है, ये बहुत बड़े द्वीप का, क्योंकि देखिए यहाँ से ये जब नदियाँ, नदी अपने साथ जब तेज बहाव में आती है तो क्या अपने साथ बहुत सारी मिट्टी, कीचड़ और ये कंकड़ पत्थर लेकर आती हैं। और जब ये नदी आती है तो उस समय इसकी स्पीड बहुत तेज होती है, लेकिन जब धीरे धीरे जब ये नीचे उतरती है तो क्या इसकी स्पीड कम होती चली जाती है। और जब इसकी स्पीड कम होती है तो क्या ये अपने साथ लाई हुई सारी मिट्टी को वहीं छोड़ देती है। तो ये इस एरिए में, आसाम में आकर ये इस एरिया में सारे अपना जो मिट्टी होती है इसके साथ कंकड़ पत्थर सबको यहाँ छोड़ देती है। और जब ये ऊपर पानी क्या है आगे निकल जाता है तो इस प्रकार से यहाँ पर एक टापू का निर्माण होता है, आइलैंड का निर्माण होता है, जिसे मांजुली मांजुली आइलैंड कहा गया और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही उपजाऊ होता है। तो देखिए ये आपका, मैंने आपका कंप्लीट मैप करवा दिया है, इसको ध्यान से देखिए। मैं एक बार आपको फिर से रिपीट करवा रही हूँ। देखिए जो ब्रह्मपुत्र रिवर है, ये कहाँ से मानसरोवर लेक या चामयुंग ग्लेशियर से निकलती है और ये ब्लू कलर में जो दिखाई दे रही है ये तिब्बत में बहती हुई हमारे भारत के अंदर प्रवेश करती है। तो तिब्बत के अंदर इसे यारलुंग सांगपो के नाम से जाना जाता है और यहाँ पे नामचा बरवा नामक एक बहुत बड़ी पहाड़ी है, पहाड़ है और ये इससे जब टकराती है तो इसे टकराकर ये हमारे भारत के अंदर एंटर करती है। और जब भारत में एंटर करती है तो अरुणाचल प्रदेश राज्य से में एंटर करती है और अरुणाचल प्रदेश में से दिहांग के नाम से, देखो ध्यान से सुन समझना इसको, एक नाम है दिहांग और एक है दिबांग। तो जो दिबांग है वह तो इसकी ट्रिब्यूटरी है, लेकिन जो दिहांग नाम है वह अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र का ही नाम है। आगे ये आसाम में एंटर करती है तो आसाम के अंदर इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। और ये आगे जब ये बांग्लादेश में एंटर करती है तो वहां पर तिस्ता नदी सिक्किम से बहती हुई इसके अंदर आकर मिलती है और बांग्लादेश के अंदर इसे जमुना के नाम से जाना जाता है। और आगे जाकर ये गंगा और जमुना का दोनों का आपस में मिलन होता है और आगे जमुना खत्म, इसका नाम जमुना खत्म हो जाता है और इसके इसे मेघना के नाम से जाना जाता है। जो ये दोनों नदियां हैं इसे मेघना के नाम से जाना गया और मेघना नामक नदी ही कहाँ पर गिरती है, बे ऑफ बंगाल के अंदर खाड़ी में आकर गिर जाती है। और ये यहाँ पर गिरने से पहले ये गंगा और ब्रह्मपुत्र, गंगा ब्रह्मपुत्र दोनों नदियां मिलकर क्या है, बहुत बड़ा डेल्टा बनाते हैं। पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो डेल्टा है वो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा ही है। इसे सुंदरबन डेल्टा भी कहा जाता है। इसका नाम है सुंदरबन डेल्टा, जो विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है। तो ये और एक ही जो मांजुली आइलैंड है इसको ध्यान रखना, ये नदीय द्वीप है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, मांजुली जो द्वीप है ये नदीय द्वीप है, तो इसका ये, ये भी आपको रिमेम्बर रखना है, ये भी ध्यान रखना है। और ये सारे इसकी क्या है, ट्रिब्यूटरीज हैं, ये सारी इसकी सहायक नदियां हैं, तिस्ता, स्वर्णसिरी, कामेंग, मानस, दिबांग, लोहित, बराक और कपिली। तो ये आपका टॉपिक था, ये आपका टॉपिक कंप्लीट हो गया है।
I hope आपको सभी को समझ में आ गया होगा। आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है और इसको अच्छे से समझना है। तो ये था हमारा ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम। इसका जो रिमेनिंग पार्ट है, अभी देखिए ये वाली वीडियो बड़ी है, इसलिए इसके दो तीन पार्ट तैयार होंगे। तो मैं इसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगी। तो आपको इसको अच्छे से देखना है, अच्छे से समझना है। Okay, thank you.